प्यारे बच्चों, इस वीडियो में प्लस टू क्लास के मैथ सब्जेक्ट के chapter number six application of derivative की एक्सरसाइज 6.4 कर रहे हैं। हमारे सामने क्वेश्चन नंबर वन वन के हम फोर पार्ट पहले कर चुके हैं, नेक्स्ट अब फाइव एंड सिक्स कर रहे हैं। यहाँ पे अप्रोक्सीमेशन से वैल्यू फाइंड आउट करनी है। फिफ्थ पार्ट में देखिए वन अपॉन टेन दिया हुआ है, तो हमारे पास फंक्शन क्या हुआ, let y is equal to f x is equal to x raise to power one upon ten, x raise to power one upon ten जो भी होता है पहले हमने आइडेंटिफाई करना होता है फंक्शन का। अब हमारे पास एफ डैश एक्स की वैल्यू अगर हमने निकालनी है, एफ डैश एक्स क्या होगा, one upon ten into x raise to power, नीचे जाके, क्योंकि अगर हम इसमें से माइनस वन करेंगे तो हमारे पास माइनस नाइन अपॉन टेन है, नीचे जाके ये पावर प्लस में हो जाएगी, ठीक है। So f dash x one upon ten x raise to power nine upon ten हो जाएगा। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि हमने x and delta x find out करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसी कोई आपको वैल्यू आ रही हो नज़र में जिसकी पावर टेन करने से इसके नियर बाई हो जाए, यहाँ पे हमें कोई ऐसी वैल्यू नहीं मिलेगी। तो हम क्या करते हैं, जो वन है, वन का आप कोई सा भी रूट लेंगे तो वन ही होगा, वन का स्क्वायर रूट लेंगे वन होगा, क्यूब रूट लेंगे वन होगा, टेंथ रूट लेंगे वो भी वन होगा। तो हम यहाँ पे मान लेते हैं let x is equal to one. अब इसमें से अगर हम ये माइनस करते हैं, इसमें से ये माइनस करते हैं, तो वो हमारा डेल्टा x निकलेगा, क्योंकि ये x प्लस डेल्टा x है, x प्लस डेल्टा x लेना हमने, तो इसमें से ये माइनस करेंगे 0.001 हमारा क्या होगा डेल्टा x, लेकिन वो किसका होगा, माइनस का होगा, तो minus zero point zero zero one is our delta x. ये अगर आपने समझ लिया फिर तो बहुत ही आसान सा है। हमें ये पता है as f of x plus delta x is equal to approximation में f of x plus delta x into f dash x. यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे तो हमारे पास क्या बनेगा, x प्लस डेल्टा x की power one by ten, approximation f of x, x raise to power one by ten plus delta x upon f dash x means ten into x raise to power nine upon ten हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे x plus delta x, x की वैल्यू हमारे पास वन, वन और इसमें से माइनस करेंगे one minus zero point zero zero one की power one by ten, approximation x, x means one raise to power one upon ten, ये प्लस की बजाय आप यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा, माइनस होगा, डेल्टा एक्स वैल्यू हमारे पास zero point zero zero one divided by ten into x हमारा वन है, one raise to power nine upon ten. ये वैल्यू तो यही आएगी हमारे पास 0.999 का वन अपॉन टेन अप्रोक्सीमेशन, ये हो गया one minus point zero zero one divided by, ये तो वन ही होगा, डिवाइडेड बाई टेन, ये वैल्यू एक पॉइंट और इधर चला जाएगा, one minus zero point zero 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 one minus कर दीजिए, अप्रोक्सीमेशन में आपके पास आ जाएगा zero point nine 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 आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब सिक्स पार्ट करते हैं। यहाँ पे वन अपॉन फोर्थ है, तो let y is equal to f x is equal to, वो हमने क्या ले लिया, x raise to power one upon four. So यहाँ से एफ डैश एक्स की जो वैल्यू होगी वो हमारे पास क्या होगी, one upon four x raise to power one minus करेंगे, माइनस का थ्री अपॉन फोर, नीचे जाके ये प्लस का हो जाएगा, तो एफ डैश एक्स की वैल्यू हमारे पास ये हो जाएगी। अब f of x plus delta x is approximate f of x plus delta x into f dash x. यहाँ पे हम वैल्यू अगर हम लेते हैं तो हमारे पास क्या बन जाएगा, x प्लस डेल्टा एक्स की power, x plus delta x की power one upon four, approximation f of x का means x raise to power one upon four plus delta x into one upon four into x raise to power three by four हो जाएगा। ठीक है, अब क्या चूज करना हमने, x and delta x. Let x is equal to fourth root, fifteen के जो नियर बाई होगा, फिफ्टीन के नियर बाई फोर्थ रूट में हमारे पास क्या बनेगा, सिक्सटीन बन रहा है, सिक्सटीन टू की power four, two raise to power जो फोर है वो हमारा सिक्सटीन फोर्थ रूट में बन रहा है, तो x की वैल्यू हमने क्या ले लिया, सिक्सटीन ले लिया। एंड डेल्टा x हमारा क्या होगा, डेल्टा x हमारे पास क्या होगा, माइनस वन हो जाएगा। इसमें से माइनस करेंगे तो माइनस वन ही आएगा हमारा, पुट कर दीजिए तो sixteen minus one raise to power one upon four is approximate sixteen raise to power one upon four plus delta x that is minus one divided by four into x, x हमारा है sixteen raise to power three by four हो गया। अप्रोक्सीमेशन ये हमारे पास हो गया fifteen raise to power one upon four, क्या बनेगा, two raise to power four है, इसकी power one upon four cancel होकर टू हो गया, टू ये हो गया माइनस One upon four into sixteen raise to power three by four means two raise to power four into three by four cancel होके टू रेज टू पावर कितना हो गया, थ्री हो गया। So two raise to power three means हो गया हमारा एट हो गया। Approximation two minus one upon thirty two. आपने क्या करना है, वन को थर्टी टू से डिवाइड करना, पॉइंट पॉइंट तो नहीं जाएगा, ज़ीरो कितने पे होगा, थर्टी टू थ्री जा नाइन्टी सिक्स, फोर बचा one, thirty two eight, thirty two, तो हमने थ्री डेसिमल तक ही लेना है। ये हो जाएगा अप्रोक्सीमेशन में two minus zero point three one, zero three one, zero three one minus कर दीजिए। अप्रोक्सीमेशन में हमारे पास वैल्यू हो जाएगी nine six nine one point nine six nine is our answer हो गया। ठीक है, तो बहुत ही आसान सा है। चलिए अब नेक्स्ट पार्ट करते हैं, पार्ट नंबर सेवन एंड एट। यहाँ पे हमारे पास फंक्शन क्यूब रूट का दिखाई दे रहा है हमें। So let f x is equal to हमने क्या ले लिया, x raise to power one upon three. यहाँ से एफ डैश एक्स जब आप निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, one upon three x raise to power minus करेंगे तो माइनस टू बाई थ्री ऊपर तो, लेकिन नीचे जाके प्लस का हो जाएगा, x raise to power two by three हो जाएगा। ठीक है, f of x plus delta x की value approximation f of x plus delta x into one upon f dash x, f dash x हो जाएगा। मतलब हमारे पास x plus delta x raise to power one upon three approximation में क्या होगा, x की power one upon three plus delta x into one upon three into x raise to power two by three हो जाएगा। अब मेन बात क्या है, परफेक्टनेस की हमने ढूंढने की। लेट x की वैल्यू क्यूब रूट में थ्री का क्यूब बनता है, सो x हमने क्या लिया ट्वेंटी सेवन, इसमें से माइनस करेंगे वो डेल्टा x हो जाएगा। डेल्टा x की वैल्यू क्या हो जाएगी माइनस वन, एक्स और डेल्टा x पता चल गया तो इसमें पुट कर देंगे, इसलिए हमारे पास twenty seven minus one raise to power one upon three approximation में होगा twenty seven raise to power one upon three plus delta x की value minus one upon three into x हमारे पास twenty seven raise to power two upon three हो गया। ये वैल्यू हमारे पास ये हो गया twenty six raise to power one upon three. Approximate value find out करनी है, थ्री का क्यूब बनता है तो ये वैल्यू हमारे पास क्या बनेगी थ्री, और ये हो गया minus one upon three into twenty seven raise to power two by three, three की power two into two by three Three raise to power three, three से थ्री कैंसिल होके three raise to power two हो गया ये, so into three raise to power two, three into nine twenty seven. Means आपने क्या करना है, वन को डिवाइड करना है, वन को डिवाइड करना है किससे, ट्वेंटी सेवन से। पॉइंट ज़ीरो छोटा रहेगा वैल्यू ज़ीरो, ट्वेंटी सेवन थ्री ज़ा एटी वन, नाइन ज़ीरो, अप्रोक्सीमेट ये हमारे पास कितना हो जाएगा, सेवन वन एटी नाइन, ठीक है। तो zero point zero three seven के अप्रोक्सीमेट हो गया। Three minus zero point zero three seven, आप इसमें से माइनस कर दीजिए, अप्रोक्सीमेट में वैल्यू आएगी three six nine two point nine six three, twenty six raise to power one upon three की अप्रोक्सीमेट वैल्यू क्या हो जाएगा, टू पॉइंट नाइन सिक्स थ्री हो गया। नेक्स्ट एट्थ में हमारे पास फोर्थ रूट में है, let y is equal to f x is equal to हमारा क्या ले लिया हमने, x raise to power one upon four. यहाँ से हमारे पास अगर हम इसका डिफ्रेंशिएट करते हैं तो एफ डैश एक्स की value one upon four x raise to power one minus करेंगे तो माइनस थ्री बाई फोर, नीचे जाके प्लस का हो जाएगा, x raise to power three upon four हो गया। अब f of x plus delta x approximate f of x plus delta x into f dash x, that means x plus delta x की पावर वन अपॉन फोर अप्रोक्सीमेशन में x की power one upon four plus delta x divided by f dash x की ये वैल्यू है तो four into x raise to power three upon four हो जाएगा। क्या ढूंढना है, x and delta x. Let x two fifty five है, ये फोर में किसकी पावर है, फोर की पावर फोर, फोर की पावर फोर मीन्स टू फिफ्टी सिक्स हमने x मान लिया, इसमें से माइनस करेंगे तो डेल्टा x की वैल्यू हो गई माइनस वन पहले की तरह। ये वैल्यू इसमें पुट करेंगे तो two fifty six minus one raise to power one upon four, approximation किसके हो गया, टू फिफ्टी सिक्स की power one upon four plus delta x, delta x हमारे पास क्या है, minus one divided by four into x means two fifty six raise to power three by four.
ये हो गया हमारा 255 के पावर वन अपॉन फोर। ये वैल्यू फोर की पावर फोर है, बाहर वन अपॉन फोर है तो फोर रह जाएगा। ये हो गया minus minus one upon four into, अगर मैं यहाँ पे थ्री अपॉन फोर लेता हूँ तो फोर से फोर कैंसिल होकर फोर की power three, means four into four is to power three. ये मल्टीप्लाई होकर फोर की पावर फोर ही हो जाएगा। मीन्स आपको वन को डिवाइड करना है किससे, टू फिफ्टी सिक्स से। टू फिफ्टी सिक्स से डिवाइड करेंगे पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो, फिर छोटा रह गया ज़ीरो एंड then two fifty three, अगर फोर करेंगे ज़्यादा हो जाएगा तो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो थ्री के करीब ही आ गया। बस अप्रोक्सीमेशन में थ्री डेसिमल तक ही तो निकालना हमने। ये वैल्यू हमारे पास कितना हो गया, थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं seven sixty eight, two three two and zero अगर हम करते हैं तो ये फाइव से ज़्यादा जाएगा, फाइव से ज़्यादा गया एट पे जाएगा, नाइन पे भी जा सकता है। तो हम यहाँ पे अगर हम नाइन या एट जा रहा है तो इसको छोड़ देंगे तो यहाँ पे क्या बन जाएगा पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो फोर। तो ये वैल्यू हो गया four minus zero point zero zero four, minus कर दीजिए, अप्रोक्सीमेशन में आ जाएगा six nine nine three point nine nine six आपका आंसर आ जाएगा। दो तीन बातें याद रखनी है, आइडेंटिफाई करना है फंक्शन को, ये वैल्यू तो सब में सेम ही होगी, उसका डेरिवेटिव पता होना चाहिए, एक्स एंड डेल्टा एक्स की वैल्यू पता होनी चाहिए, बहुत ही आसान से हैं। चलिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में अगले क्वेश्चंस के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।